हमारी सोसाइटी में औरतों को खूबसूरत दिखने के लिए उनके ऊपर एक प्रेशर रहता है। उनके बाल, उनके कपड़े, उनकी बॉडी परफेक्टली टोन्ड होनी चाहिए। ऐसे में अगर आप औरत हो और आप बॉलीवुड इंडस्ट्री में काम करते हो तो यकीन मानिए वो प्रेशर 100 परसेंट ज़्यादा बढ़ जाता है। बॉलीवुड की एक एक्ट्रेस है जिसने 100 परसेंट प्रेशर को ज़ीरो करने की कोशिश की है और ये मैसेज देने की कोशिश की है कि चाहे आप बॉलीवुड में काम करते हो या चाहे आप हाउसवाइफ हो, औरतों के जीवन में उम्र के साथ साथ उनकी बॉडी के अंदर अलग अलग फ्रेजेस पर अलग अलग बदलाव आते हैं। शादी के बाद बदलाव आते हैं, बच्चा होने के बाद भी बदलाव आते हैं, साथ ही हार्मोनल चेंजेस के कारण भी बदलाव आते हैं। तो इन बदलाव को अपनाना सिखा दिया है इस एक्ट्रेस ने। इस एक्ट्रेस ने ये शुरुआत तब की जब ये खुद माँ बनी थी और इसके बाद इन्हें फैट शेम किया गया था। अब इस एक्ट्रेस ने कहा कि हाँ मैं मोटी हूँ, हाँ मेरे ग्रे हेयर्स भी आते हैं और मैं महीने महीने भर उन्हें डाई नहीं करती। मैं ज़रूरी नहीं समझती कि खूबसूरत दिखने के लिए मुझे ये जो नकली खूबसूरत दिखने की चीज़ें हैं उनका इस्तेमाल करना है। आप अंदर से ब्यूटीफुल रहो, आप अच्छी बातें करो, वो ही सबसे ज़्यादा ब्यूटी में ऐड करता है। और यही मैसेज समीरा रेड्डी नाम की एक्ट्रेस हमेशा देती है। समीरा रेड्डी जो एक टाइम पर इंडस्ट्री की हॉट सायरन थी, वो अब एक माँ बनकर जीवन व्यतीत कर रही है। इंडस्ट्री से उन्होंने दूरी बना ली है, उनके दो बच्चे हैं और वो अपनी सास के साथ अपना यूट्यूब चैनल भी चलाती है। सोशल मीडिया पर समीरा रेड्डी औरतों को मोटिवेट करने के लिए हर समय कुछ ना कुछ टिप्स देती रहती है कि आपको अपना शरीर जैसा है उसे अपनाओ, उससे प्यार करो। कई बार वो खुद अपने ऐसे पिक्चर्स डालती है जहाँ पर उनकी बॉडी थोड़ी सी बेडोल हो गई है, उनके ग्रे हेयर्स है, वो विदाउट मेकअप है, इस तरह के पिक्चर्स वो डालती ही रहती है। और अब समीरा रेड्डी ने अपने Stretch Marks की पिक्चर्स डाली है। उन्होंने बताया कि किस तरह से टाइम के साथ साथ प्रेगनेंसी के टाइम पर या जब वो मोटी थी तब खुजली चलती थी और उस कारण उनकी बॉडी पर अलग अलग हिस्सों में Stretch Marks हो गए हैं। उन्होंने अपने अंडर Arm एरिया के Stretch Marks शेयर किए हैं और साथ में ये मैसेज दिया है कि पहले मैं बहुत डरती थी, नफरत करती थी इन Stretch Marks से, लेकिन जिस दिन से मैंने इन Stretch Marks को टाइगर के स्ट्रैप्स के रूप में देखना शुरू किया उस दिन से मुझे शक्ति मिली। वो अपने Stretch Marks के लिए कहती है कि जिस दिन से मैंने तुम्हें गले लगाया उस दिन से मुझे और ज़्यादा शक्ति महसूस हुई है। आने वाले समय में मैं अपने आप को फिट बनाने की कोशिश करूंगी और इस दौरान अगर मुझे और ज़्यादा Stretch Marks मिलते हैं तो मैं उन्हें अपनाऊंगी। इसमें उन्होंने हैशटैग्स यूज़ किए हैं body positivity, Imperfectly perfect, hashtag tiger straps, यानी कि उन्होंने जो महिलाओं को Stretch Marks होते हैं उन्हें अब टाइगर स्ट्रैप्स का नाम दिया है और कहा है कि ये आपको शक्तिशाली बनाते हैं, एक स्ट्रेंथ देते हैं, ये आपको बहुत ज़्यादा हिम्मत दिलवाते हैं और अपनी बॉडी से हमेशा प्यार करो, फिर चाहे आपकी बॉडी बेडोल हो, आपके ग्रे हेयर्स हो, आपके कील मुहासे हो या फिर Stretch Marks हो।